शहर के मध्यवर्ती संग्रहालय की ओर से वारसा सप्ताह मनाया जा रहा है। इस मौके पर दुर्गा प्रतिष्ठान के अतुल गुरु और सदस्यों ने एक आकर्षक पुरातन किले की प्रतिकृति बनाकर सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। मध्यवर्ती संग्रहालय द्वारा किए जा रहे वारसा दिन की सभी सराहना कर रहे हैं। शहर के मध्यवर्ती संग्रहालय के अंतर्गत तारीख 19 नवंबर से लेकर 25 नवंबर के दौरान जागतिक वारसा सप्ताह का आयोजन किया गया। इस दौरान पहले दिन संग्रहालय शास्त्र विषयक चर्चा सत्र, निसर्ग पेंटिंग, प्रश्न मंजूषा, वाकटकालीन राजमुद्रा चर्चा सत्र, किला बनाने की कार्यशाला तथा शिल्पकला कार्यशाला का आयोजन किया गया। जागतिक वारसा सप्ताह के माध्यम से शहर के लोगों के लिए जागृति करने के उद्देश्य से यह कार्यक्रम किए जा रहे हैं। दुर्गा प्रतिष्ठान की अतुल गुरु की टीम ने किला कैसे बनाया जाता है इसकी जानकारी दी। इस मौके पर छोटे बच्चों ने पोवाड़ा पेश किया। इस आयोजन के बारे में मध्यवर्ती संग्रहालय की अभिरक्षक आरती ओए इन्होंने जानकारी दी। इस प्रोग्राम को सफल बनाने के लिए मध्यवर्ती संग्रहालय के सहायक अभिरक्षक विनायक निटुरकर इन्होंने जानकारी दी। महाराष्ट्र का गौरव पुरातन किले के बारे में दुर्गा प्रतिष्ठान की अतुल गुरु ने जानकारी दी।
नमस्कार, मैं आरती आड़े, क्यूरेटर मध्यवर्ती संग्रहालय नागपुर से बात कर रही हूँ। एक्चुअली यह सप्ताह 19 से 19 नवंबर टू 25 नवंबर ये जागतिक वारसा मतलब world heritage week as a world heritage week हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। इस आयोजन के दौरान हम लोगों ने काफ़ी अलग-अलग कार्यक्रम को आयोजित किया। आज हमारे यहाँ दुर्ग प्रतिष्ठान के एक संस्था है जो फोर्ट मेकिंग के वर्कशॉप लेते हैं, उन्हें हमने बुलाया है, इनविटेशन दिया है। इस दौरान ये आज हमारा कितनी चौथा फोर्थ डे है, उस फोर्थ डे के इसमें हमने आयोजित किया है फोर्ट मेकिंग का कार्यक्रम। उस दौरान अभी नेक्स्ट कल के दिन भी एक कार्यक्रम लिया जाएगा जिसमें शिल्प मूर्ति का बनाना, मेकिंग, हाँ, स्कल्पचर मेकिंग का एक ये होगा, उसमें भी हम लोगों ने आर्टिस्ट को बुलाया है। इस तरीके से हम लोगों ने पूरा वीक सेलिब्रेट किया है वर्ल्ड हेरिटेज वीक के दौरान।
मी विनायक निट्टूरकर, सहाय्यक अभिरक्षक, मध्यवर्ती संग्रहालय नागपूर. पुरातत्व वस्तू संग्रहालय संचालनालय महाराष्ट्र शासन यांच्या आधिपत्याखाली असलेल्या ह्या मध्यवर्ती संग्रहालयामध्ये वारसा सप्ताहानिमित्त विविध कार्यक्रम आम्ही रोज या लॉकडाऊनमध्ये बंद असतानासुद्धा या लाईव्हद्वारे मा ह्याच्या माध्यमाद्वारे आम्ही पर्यटक, प्रेक्षक आणि अभ्यासकापर्यंत पो पोचण्याचा प्रयत्न करत आहोत. आणि आज आम्ही किल्ला बनवण्याचं प्रात्यक्षिक मुलांपर्यंत या फेसबुकद्वारे पोचण्याचा प्रयत्न करत आहोत. ती मुलं शिकावी या वारसा जतनातल्या ज्या वास्तू आहेत त्याचं कशा पद्धतीनं बनवण्याचं प्रात्यक्षिक दाखवत आहेत ते आम्ही प्रयत्न करत आहोत.
दर्शकों नमस्कार, इस समय में INBCN की टीम मध्यवर्ती संग्रहालय में है। हम आपको बता दें कि ये वही संग्रहालय है जहां पे पुरातन ऐसे जो चीजें होती है उसको संजो के रखा है और उसकी काफी अच्छी देखभाल इसी मध्यवर्ती संग्रहालय के माध्यम से की जा रही है। यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक किला बनाने के लिए तैयार पूरी टीम आई हुई है दुर्ग प्रतिष्ठान की ओर से, और दुर्ग प्रतिष्ठान के, अ, जिनका अपना एक नाम है और पूरा महाराष्ट्र उन्हें जानता है, ऐसे अतुल गुरुजी हमारे साथ में, उनसे जानना चाहेंगे। अ, अतुल साहब, ये बताइए कि जिस तरह से आज जो महाराष्ट्र का जो वैभव जो किला है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, और दीपावली के दिन अक्सर क्यों बनाया जाता है किला?
देखिए, इन शॉर्ट में अगर बताया जाए तो हम जो मानते हैं कि दिवाली के समय ही किला नहीं, हम तो बारह महीने ट्वेंटी फोर बाय सेवन जैसे आप काम करते हैं वैसे ही हम लोग किला बनाना चाहते हैं। बेसिकली महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र का जो देश है, भारत की भौगोलिक परिस्थिति अगर देखते हैं तो आठ रेंजेस, बड़े-बड़े रेंजेस है, जिसमें महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के उत्तर में सातपुड़ा रेंज आती है और महाराष्ट्र के पश्चिम में सह्याद्री रेंज, और इनमें किले का जो व्याप है, इस सह्याद्री रेंज में शिवाजी महाराज के करीब ढाई सौ के ऊपर किले करीब करीब, तो स्वराज्य में करीब करीब किले दो सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस किले थे, लेकिन महाराष्ट्र की अगर बात करते हैं साढ़े चार सौ से छः सौ तक का पूरे महाराष्ट्र में किले हैं करीब करीब। और विदर्भ की बात करेंगे तो पैंतालीस से साठ किले विदर्भ में है।
अ, गुरु साहब, आपको ये नहीं लगता कि जिस तरह से ये जो, अ, महाराष्ट्र के आन बान शान जो किले जो थे पुरातन काल से, लेकिन आज उसकी जो लचर हालत हुई है, क्या आपको लगता है कि सरकार ने ध्यान देना चाहिए?
बिल्कुल सही बात है सर कि ये जो महा-, हमारी जो धरोहर है, क्योंकि हम लोग आज के बच्चों को पढ़ाना चाहते कि सब चीज़ इस किलों में पड़ी है, क्योंकि हम लोग पहले रहते कहाँ थे, किले ही हमारी सबसे धरोहर थी, और इस धरोहर में जो है हम लोग रहना चाहते हैं। अगर हम लोग सही तरीके से इसका संवर्धन करते हैं, जैसे अब आज आप देख रहे हैं कि पुरातत्व विभाग ने इस हमारे को बुला के यहाँ पे किले कैसे बनते हैं इसका एक प्रात्यक्षिक हम बताना चाह रहे हैं कि भाई इजी वे में घर में जो वस्तुएं हैं इन वस्तुओं को हम, अ, एक्युमुलेट करके या बज-, बना के अगर हम लोग, अ, किले बनाते हैं तो इसका प्रचार प्रसार के साथ साथ उस किले के बारे में ऐतिहासिक धरोहर बचाने की पूरी पूरी कोशिश कर सकते हैं। और महाराष्ट्र शासन की आपने बात कही तो महाराष्ट्र शासन को हमारा कहने का मतलब ये है कि हमारा दुर्गों का देश है, हम महाराष्ट्र में है, तो ये जो देश है इसमें स्कूल के जो बच्चे इस स्कूल के कॉम्पिटिशन्स में किले बनाने की स्पर्धा निश्चित रूप से शुरू किया जाए, ऐसा मैं मेरे दुर्ग प्रतिष्ठान की ओर से एक विनती है आपके माध्यम से।
तो आप थे अतुल गुरु, जिन्होंने अच्छी जानकारी देते हुए ये बताया कि महाराष्ट्र सरकार ने जो किलों की जो लचर हालत हो रही है इसके और ध्यान देना चाहिए, क्योंकि महाराष्ट्र का किला ये एक वैभव है, लेकिन अफसोस के आए दिन किले की देखभाल सही नहीं होने से उसकी पूरी तरह से लचर हालत हुई है। ये भी एक सच्चाई है। अगर सरकार ध्यान देती तो आने वाले जनरेशन के लिए ये ऐतिहासिक जो किले इसकी जानकारी बखूबी के साथ हो सकती है। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.